Aslamu Im supplies असasaatin लोगर क्लास कल हम लोगोने पड़ा था फूर्ट चेन फूर्ट वेप तक हमने बात कि थी हमने पूरे एंवार्मेंट को हमने डिसकस किया था कि किस तरह से ऑशवार्मेंट बनता है या एकोसिस्टम बनता है कैसे हम उने स्टड़ी करते हैं लेवल्स ट्रॉफिकल लेवल्स की हमने जो बात की थी फूड चेंड की और फूड वेब की एक था फूड चेंड और एक था फूड वेब मतलब फूड वेब जो था वो फूड चेंड की मौर कॉम्लिकेटड फॉर्म है जब डिफरंट फूड चेंड आपस में कि अगर हम सिर्फ ये बात करें कि ग्रास को सिर्फ को एक कोई एक इंसेक्ट नहीं कहा सकता है और उसे इंसेक्ट भी खा सकते हैं ठीक है इस ग्रास ओपर को रैट भी खा सकता है इसको सनेक भी खा सकता है ठीक है या फिर उसके बाद इंसेक्ट को भी रैट खा सकता है या इस इसको इंसेक्ट को स्नेक भी का सकता है तो यह एक कॉम्प्लिकेटड फूड चेन बान जाती है उस फूड चेन को हम क्या कहते हैं फूड वैब अब जब यह औरकनीजम एक दूसरे से इंटर रिलेट करते हैं कि कौन किसको खाएगा कौन अपनी खुराग को तियार करेगा और कौन किसकी तियार शुड खुराग को इस्तमाल करेगा तो उस बेस पे हमारे पास उस बेस पे जो एकॉलिजिस्ट हैं उन्होंने और्गनिजम को डिवाइड की है उन्होंने और्गनिजम को डिवाइड की है डिफरंट ट्रॉपिक लावल्स में जैसे कुछ होते हैं अपनी खुराग खुँद तियार करते हैं, रिधको, तो इंसनाइ्ट को यूज्जर करके फोटो संथिस करते हैं, तो वो तमाम ऑइंजिम्स जो अपनी खुद तियार कर सकते हैं, उन्हें कहते जो अपनी खुराक खुद त्यार करें उन्हें क्या कहते हैं उन्हें क्या कहते हैं तो जो अपनी खुराक खुद त्यार करें और जो खुद त्यार करें और जो खुद त्यार ना कर सके अपनी खुराक उससे हम क्या कहते हैं उससे कहते हैं हेट्रो ट्रॉफ्स है हेटरोटोफ मतलब कहलो कि हम इंसान हम क्या करते हैं हम अपनी खुराग खुद त्यार करते हैं हम अपनी खुराग खुद त्यार नहीं कर सकते हम अपनी खुराग खुद त्यार नहीं कर सकते हम डिपेंड करते हैं प्लांट्स पे प्लांट्स फोटो सिंथिस करके शुगर बनाते हैं C6H12O6 गुलुकोज या शुगर ये शुगर्स प्रिपेर करके अपने अंदर स्टोर करते हैं हम इनकी त्यार शुदा खुराग को इस्तमाल करते हैं और अपनी खुराग अपनी खुराग के लिए इन पे इन असार करते हैं प्रिपेर्स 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 प् हेट्रोट्राफ्स आगे डिफरंट टाइप्स के हो सकते हैं उसे हम देखते हैं हेट्रोट्राफ्स के बाद आगे लास्ट में हमारे पास आते हैं जी डीकंपोजर डीकंपोजर वो और्गनीजम होते हैं जो के डेड रिमेंज को डीकंपोज करते हैं आट्रोट्राफ्स अप खुराक तियार करते जोड़कर पार ये लिरे रिमेंज को ये डीकमपोस करते हैं और डीकमपोस करके as a nutrient. As a nutrient ये सौयल को इंको वापिस कर देते हैं. Return कर देते हैं सौयल में. ये न्यूत्रेट वापिस सौयल में चले जाते हैं. उसी सौयल में दुबारा से ये प्लांट ग्रो करवाते हैं. और वही प्लांट फिर उन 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 उना उनाताट्रांटफ को हट्रो अापका हेट्रोट्रॉफ से pushing लेट्रोफ एड़ से ओबrama तो यह साईकल को होग करते है कि ऊनकी स्थी मीख्शल चाल चाल करते हैं त société उनको डीकंपोफ करते हैं पर ध्रॉत कि उनके यह काल caso है में convert हो जाते हैं, soil में buried हो जाते हैं, उसी soil को हम दुबारा से reuse कर लेते हैं, तो यह पूरा cycle चलता रहता है, जिसमें हमारा energy, जिसमें energy या फिर mass वो एक form से दूसरी form में convert होता है, लेकिन कभी भी destroy नहीं होता है, यह recycle, इस recycling की वज़ा से, यह repeat होता रहता है, reuse होता रहता है, लेकिन कभी भी यह खतम नहीं होता, तो autotrophs जो अपनी खुराख खुद तयार करें, और heterotrophs जो अपनी खुद तयार नहीं कर सकते हैं, तो यहां पर बात करते हैं, यह रहे हमारे पास, ट्रॉपिक लेवल्स क्या होते हैं, ecologist group organism in a food web into ट्रॉपिक लेवल्स, तो डिफरंट ट्रॉपिकल लेवल्स हैं, उनके वो हैं तीन, autotrophs, heterotrophs, decomposer, autotrophs क्या होते हैं, like plants यह दूसरे बेक्टेरिया, जो के अपनी खुराख खुद तयार करते हैं, उन्हें हम कहते हैं, फो heterotrophs आते हैं, जो के वो organism that feed on plants, यह autotrophs, जो autotrophs पर depend करते हैं, उन्हें कहते हैं, heterotrophs, और decomposer क्या होते हैं, वो जो feed, मतलब those that feed on dead organic material, जो dead organic material को decompose करते हैं, उसे हम कहते हैं, decomposer, तो first traffic level जो है, वो हमारा autotrophs है, उसके बाद second, third, या fourth one जो है, वो heterotrophs में आते हैं, उनको से end पर जो highest traffic level है, वो है हमारे पास decomposer, अगर हम heterotrophs की बात करें, तो यह आगे different type में divide किये गए है, different type में को कैसे divide किया गया है, वो पहले मैं आपको यहां पर बताती हूँ, एक होते हैं, हमारे पास herbivores, एक होते हैं, herbivores, एक होते हैं, herbivores, हर्प का मतलब आपको पता है, जड़ी बूटियां या plants, तो ऐसे organism, जो सिरफ हर्प्स खाते हैं, जो सिरफ plants पे plants जैसे चीज़े खाते हैं, ठीक है, उन्हें कहते हैं, herbivores, herbivores क्या होते हैं, जो herbs पे depend करते हैं, जो plants खाते हैं, only plant eaters, जो plant eater होते हैं, उन्हें हम कहते हैं herbivores, इसी तरह अगर कोई plant eater है, तो कोई meat eater भी तो हो सकता है, जो सिरफ meat खाता हो, अब आपके ख्याल में meat eater कौन हो सकते हैं, जो सिरफ meat खाते हैं, जो meat खाते हैं, उन्हें कहते हैं, कार्णी वोर्ड्स, उन्हें क्या कहते हैं, कार्णी वोर्ड्स, जो गोश्ट खाते हैं, गोश्ट खाते हैं, गोश्ट काते हैं तो जो सिर्फ प्लांट इटर होते हैं उन्हें हम कहते हैं हर्भी वोर्ड जो मीट इटर होते हैं उन्हें हम कहते हैं पार्णी वोर्ड और ऐसे जो प्लांट इटर भी हो और मीट इटर भी हो मीट इटर्ड मसला टाइगर सिर्फ मीट खाता है वह प्लांट नहीं खा उमनि वर्स वर्स होग बार्ट कोंघी ऐसे सब्सके उसकी है। तो हमारे इलावा कों सकते हैं बीर्ज, बीर्ज भी क्या होते हैं , वह विस्सक्राइब बर्लांट पेश करते हैं निर्यं गयाँवद निकाल हम गया मेचती हैं उत्रॉूइट उत्रॉपटहद से थोडूपढ़ हैं इस तरह को इस तरह करते हैं डिफरन टॉपृक किये गए है यहां पर अपर फिरत किये गाए है एडिक हडिव संथिक बैक्टेरिया और है हमारे पास second level होता है second traffic level उसके बाद आते है carnivores Carnivores कौन होते हैं जो meat eater होते हैं that directly feed on herbivores जो directly plants को खाते हैं वो कौन होते हैं carnivores होते हैं और यह हमारे पास third level है first level था auto truff जो खुद खुद खुराक तियार कर रहे हैं उन auto truff को जो organism कहते हैं वो organism herbivores होते हैं और वो second level होते हैं herbivores को जो खाएंगे उनको जो खाएंगे वो होंगे carnivores और वो third level होगा उनमें example किसकी आगई टाइगर की लाइन की या फॉक्स की और omnivores जो plant eater भी हैं और meat eater भी हैं both plant and meat eater और यह हमारे पास fourth ट्रॉफिक level बनता है और इसमें कौन से example आ चाती है human की और beers की तो यह हम यह ecologist ने इनको इस तरह से classify किया different levels में तो अब हम जिसकी में बार बार बात कर रही थी energy flow in ecosystem तो वो energy flow किस तरह से होती है उसको हम detail से देखते हैं मैंने आपको शाद पिछले lecture में भी बताया था लेकिन मैं इसमें आपको दुबारा से explain करती हूँ जी तो energy flow in ecosystem ecosystem में energy किस तरह flow करती है यह तो हम बात कर चुके हुए है कि जो energy होती है वो ना तो create होती है energy can neither be created nor be destroyed ना तो आप energy को create कर सकते हो ना ही आप उसे destroy कर सकते हो लेकिन यह convert हो सकती है आप इसे convert कर सकते हो एक form से दूसरी form में आप energy को change कर सकते हो, convert कर सकते हो, लेकिन ना तो आप उसे create कर सकते हो, ना ही आप उसे destroy कर सकते हो तो आप energy को ना तो create कर सकते हो, ना ही उसे destroy कर सकते हो, लेकिन एक form से दूसरी form में convert कर सकते हो तो इसकी example देखते हैं कि energy हमारे environment में किस तरह से एक से दूसरी form में convert होती है तो इसके अगर हमें example देखें तो सबसे पहले हमारे पास क्या है जी plants है जो first tropic level है plants है plants क्या करते है plants sun से energy लेते है solar energy तमाम living organism का key point है सबका जो major source है ना वो है solar energy plants sun से solar energy को लेते हैं photosynthesis करवाते हैं और अपनी खुराख को तियार करते हैं अब ये plants हैं आप ना सिर्फ फर्च करो कि आपके पास ये जो plants हैं जो producers हैं इन्हें हम producer भी कहते हैं क्योंको ये अपनी खुराख खुद produce करते हैं तो आप फर्च करो let's suppose कि इसके पास जो energy है ना वो हम कह देते हैं जी के 10,000 किलो calories plants के पास energy है इतनी energy इनके पास stored है और ये plants ने अपनी खुराख खुद तियार की वी है अब इस plant को इस plant को खा लिया किसने primary consumer ने मतलब consumer हमने दो तरह के देखे ना primary, secondary और tertiary मैंने आपको ये classification ही बताई इसमें आते है consumer की जो हमने बात की है जो अपनी खुराख खुद त्यार करते हैं कि अपनी खुद त्यार नहीं करते हैं अब इस disponstynा धन्य खुद त्यार करें। प्रोड्यूसर्स पे अगर इस रैट की हम बात करें इसने अपनी खुराक के लिए प्लांट को इट किया अब इस रैट को इट कर लिया किसने के लो जी कि स्नेक ने ठीक है और इस स्नेक को किसने खा लिया एगल ने अब यह आपके पास जो रैट था यह था प्राइमरी कंजियूमर प्राइमरी कंजियूमर ऐसा कंजियूमर जो डारेक्ली किस पे डिपेंड कर रहा है प्रोड्यूसर्स पे ऐसा कंजियूमर जो डारेक्ली प्रोड्यूसर पे डिपेंड कर रहा है उससे हम कहते हैं प्राइमर कंजियूमर को किसी और ने खा लिया और जिसने खाया उसे हम कहेंगे सेकेंडरी कंजियूमर क्यूंकि इसने डिरेक्टली प्रोड्यूसर को इट नहीं किया इसने मतलब प्रोड्यूसर को तो रैट ने खाया अब रैट को सनेक ने खाया सनेक ने डिरेक्टली प्रोड्यूसर को इट नहीं किया उसने रेट को इट किया तो प्राइमरी कंजियूमर जो प्लांट को डिरेक्ली इट करेगा वो कहलाएगा प्राइमरी कंजियूमर और प्राइमरी कंजियूमर को जो इट करेगा वो कहलाएगा सेकेंडरी कंजियूमर और सेकेंडरी कंजियूमर को जो इट क कब दो कि खुगाए वो तर्शरी तो यहां पे मैं एक्जापल दे रही थी एनर्जी फेलो की यह मारे पास है प्लांट्स जिसे हम क्या कहते हैं प्रोडीूसर्स जिन्होंने अपनी खुराख खुद त्यार किया है तो फर्ष्ट कर लो कि यह जो प्लांट्स थे हैं इन्होंन ये कौन था ये था primary consumer प्राइमरी consumer रेबिट है रेबिट ने इसको खा लिया तो हमेशा ये याद रखनी है कि जब भी energy एक से दूसरे में convert होती है तो total energy का 10% total energy का 10% ये as a heat environment में चला जाता है total energy अब यहाँ पे कितनी है 10,000 तो 10,000 का 10% कितना निकलेगा ये 0 इसे कड़ गया ये इसे कड़ गया बाकी कितना बचा सिरफ ठीक तो अब यहाँ पे जो 10,000 किलो कैलरी यहाँ पे energy थी जब रेबिट इसको इट करेगा तो इसका 10% यहाँ पे heat की form में निकल जाएगा as a heat यहाँ से निकल जाएगा release हो जाएगा तो बाकी जो energy है वो rabbit में आ जाएगी तो rabbit में बाकी energy कितनी बची वो मैं यहाँ पे लिख रही हूँ थाउजन रह गया उसके बाद इस rabbit को किसने eat कर लिया कहलो जी secondary secondary consumer snake यह है हमारे पास secondary consumer snake इस snake इसकी energy total कितनी थी सोरी मैं गलत तो नहीं लिख रही नहीं ठीक है यहाँ पे सोरी total energy हमारे पास इतनी थी यहाँ पे और बाकी मैंने गलत लिखा एक zero काम डाला इसकी total energy यहाँ प जाएगा secondary consumer तो इसका भी तो 10% जाएगा अब इसका 10% जब जाएगा तो बाकी कितना बचेगा बाकी रह गया जी thousand अब thousand snake के पास रहगी thousand energy और बाकी जो energy है वो as a heat environment में चली गई अब इसने को फिरा आगे कोई tertiary consumer खा ले तो बाकी energy इसमें रह जाएगी जो 10% है वो as a heat environment में चली जाएगी तो करते करते यह सारी energy जो total में इतनी जादा थी जब heat release होते होते end पे जो decomposers तक आ जाएगा तो energy बहुत कम रह जाएगी लेकिन इस पूरे cycle में कहीं पर भी energy destroy नहीं होगी energy सिरफ एक से दूसरी फॉर में convert होगी तो वह कैसे convert होगी उसे हम देखते हैं यह देखें energy flowing ecosystem ultimate source of solar energy of all living organism is a solar energy जितने भी organism है उन तमाम का जो source of energy है वो solar energy होता है solar energy is taken up by plants for photosynthesis and transfer to the subsequent trophic levels अब यह जो energy इनोंने प्लांट्स ने यूज की photosynthesis की अपनी खुराखुद तियार की तियार करके अब उनको मजीद जो आगे वो transfer होगी और जो solar energy हो unidirectional होती है मतलब suns से plants तक तो आती है लेकिन plants वापिस उसे sun तक नहीं बेच सकते तो यह सिरफ unidirectional होती है समझ आग only about only about 10% of the energy from organic matter is stored as flesh and the rest is lost as a heat sorry 10% heat की form में release नहीं होती है जो 10% है वो store होती है बाकी सारी चली जाती है जो 10% है वो store हो जाती है और बाकी जहना environment में चली जाती है तो यह देखें यहाँ पे डाग्राम से समझाया प्रोडूसर है और प्रोडूसर कौन है plants है plants की energy stored है इन्होंने sun से energy ली energy from sun plants ने इस energy को use किया अपनी खुराग तियार की और उस तियार शुदा खुराग को जब primary consumer खाते हैं तो अब यह total energy देखें कितनी है इसका 10% store हो जाएगी और वो 10% सिरफ कितना बनता है वो thousand बनता है वो store हो जाएगी और बाकी जितनी energy है वो स rabbit था अब primary consumer को secondary ने खाया जो कि snake था अब snake इस total energy का 10% 100 वो store हो गया और बाकी जो थी वो as a heat environment में चली गए इस secondary consumer को tertiary consumer ने खाया जो कौन था eagle eagle ने इसको खा लिया अब इस energy का 10% store हो गया और वो कितनी थी 10 100 का 10% 10 बना वो store हो गया और बाकी जितनी energy थी वो as a heat environment में चली गए तो ये इस तरह से हमारे पास environment में एक form से दूसरी form में energy convert होती है लेकिन कभी भी ना तो ये दुबारा से create होती है और ना ही ये destroy की जा सकती है और most important thing ये solar energy unidirectional होती है मतलब ये sun से plants में तो आ सकती है लेकिन plants इसे वापिस sun तक नहीं बेज सकते है और उसी energy को फिर further different level में distribute किया जाता है और बाकी के जो energy बचती है वो as a heat environment में चली जाती है और उस environment का temperature increase करवाती है जिसकी वज़ा से हमारे environment का temperature day by day इतना कुछ ज है वो extreme conditions में आ चुके हो है और इसी इसका सबसे बड़ा जो effect है वो है global warming और वो आपने 9 में भी पढ़ा होगा है इसको हम यहां पे दुबारा से देखेंगे और हम इसे कहां पे देखेंगे next topic में next topic हमने start करना है environmental pollution अब वो जो pollution हम start करेंगे उसमें हम इसको detail में देखते है कि वहां पे हम different effects पढ़ेंगे जैसे acid rain है acid rain है और उसके इलावा global warming है ozone depletion है तो यह सारे effect हम देखते हैं तो next start करते हैं अपने अगले topic पे यहां तक तो किसी को कोई problem नहीं है environmental के जो components है वो हमने detail से देख लिए है अब हम environmental pollution की दरफ चलते हैं so हमारा next topic है जी pollution और pollution हम कौन से देखनी है environment की जो environmental pollution है वो किस किस तरह की हो सकती है और यह different type की pollution हो सकती है environment में जो भी चीज pollution create करते हैं हमने उसको detail से देखना है पहले तो हम बात करते हैं जी pollution क्या होता है pollution pollution कौन create करता है pollution क्रियेट करने के लिए कुछ agent होते हैं कुछ agent होते हैं जो pollution create करवाते हैं जैसे कोई भी policy है उसको गर हम किसी ने जैसे किसी बैंक की policy है तो उस policy को आगे कर sale करवाने के लिए उनके कुछ एजन्ट होते हैं, जो उनको बताते हैं कि यह इसके यह पॉजिटिव यह नेगेटिव पॉइंट्स हैं, तो उनका काम करवाने के लिए, वो अपना काम किसी के थू करवाते हैं, और जिसके थू करवाते हैं, वो एजन्ट होते हैं, तो जो पलूशन क्रियेट हो एजेंट्स को हम कहते हैं पल्यूटेंट्स उन्हें क्या कहते हैं पल्यूटेंट्स यह वो प्ल्यूटेंट्स जो हैं यह प्लूशन क्रियेट करते हैं और प्ल्यूटेंट्स हमारे पास कैमिकल्स भी हो सकते हैं होते ही जदर दर कैमिकल्स हैं प्ल्यूटेंट्स हमारे पास pollutant ऐसा chemical होता है जो pollution create कर वाता है ठीक है مثلا एयर है हवा है हवा में जाना वो गाड़ीों का दुआ चला गया हवा भी एक मतलब गैस है और जो दुआ गया वो भी गैस है तो गैस के अंदर गैस mix हो गई वो एक तो जाना जिसे कह लो के pure नी रहा एक तो gas impure हो गई और दूसरा वो plute भी हो गई मतलब वो नुकसान दे gas भी है एक तो gas impure हो गई क्योंकि इसमें दूसरी gas mix हो गई दूसरा वो नुकसान दे हो गई है तो ऐसी चीज़ को हम कहते है pollutant जो impure भी करवा दे जो किसी को impure तो करवाएगा करवाएगा लेकिन उसे क्या करदेगा harmful भी बना देगा तो उस चीज़ को हम कहते है pollutant लेकिन contaminant क्या होते है contaminant वो होते है जो contamination करवाते है contamination करवाते हैं अब contaminants कौन होते हैं ऐसे substance जो किसी को impure तो करें लेकिन उसे harmful नहीं बनाते most common example दूद में पानी दूद भी liquid था पानी वैसे liquid है तो liquid में दूसरा liquid mix हुआ impure वो हो गया लेकिन दूद में पानी डाले से कोई नुकसान नहीं होता तो उसे हम कहते हैं contaminant, वहाँ पे contamination हो गई है लेकिन जो चीज इन पे और भी करें और harmful effect भी शो करवाए उसे हम कहते हैं pollutant तो हम चुंके पढ़ रहे हैं हमारा topic की pollution है तो हमारा concern किसे होगा pollutants है तो हमने different pollutants देखने हैं अब जो यह pollutants होते हैं यह आपके पास दो तरह की होते हैं pollutants दो तरह की होते हैं एक होते हैं जी primary pollutants और एक होते हैं secondary pollutants नाम से जाहिर हो रहा है primary क्यों कौन से होते हैं primary pollutant ऐसे pollutant जो directly environment में introduce करवाए जाए human activities की वज़ा से जो pollutant directly introduce करवाए जाए directly introduce into environment जो directly environment में introduce करवाए जाए उन्हें हम कहते हैं primary pollutants for example हम vehicles यूज़ करते हैं गाड़ियों के दूवे में बहुत सारे chemicals होते हैं बहुत सारे oxides होते हैं सिरफ vehicles में नहीं होते organic compound की burning से कहलो कि कोईला जब कोईला बर्ण करता है तब भी बहुत सारे oxides produce होते हैं forest जब forest में आग लगती है forest burning होती है तो वहाँ पे भी बहुत सारे oxides produce होते हैं अब ये जो oxides produce हो रहे हैं ये directly हवाँ में जाते हैं एक बात याद रखिएगा जहां पर भी हम बात करते हैं और गैनिक material की अब वो और गैनिक material कुछ भी हो सकता है ये जो हम petrol यूज करते हैं ये भी और गैनिक में आता है forest मतलब जंगलाद की बात करें तो वो भी और गैनिक material है ठीक है कोईला वो भी और गैनिक है तो जब भी और गैनिक material बर्ण करता है और गैनिक में होती तीन चीज़े हैं दो तो most important होती हैं एक carbon और एक hydrogen हम और गैनिक कहते ही उस चीज़ को हैं जिसका main skeleton carbon का हो और hydrogen का हो carbon और hydrogen से मिलकर बनने वाले जितने भी compounds होते हैं वो और गैनिक होते हैं तो जब भी organic compound बर्ण करते हैं तो carbon की वज़ा से carbon के दो oxide हो सकते हैं यह तो carbon monoxide यह फिर carbon का dioxide अब carbon वहाँ पे major part होता है लेकिन कभी-कभी इनके साथ nitrogen होता है sulfur होता है, phosphorus होता है इस तरह के different elements मुझूद होता है लेकिन main skeleton उसका किसका होता है carbon का तो जब यह organic material बर्ण करते हैं तो वहाँ पे कौन-कौन से oxide पैदा हो सकते हैं carbon की वज़ा से produce होते हैं carbon के oxide और वो हैं दो carbon monoxide, carbon dioxide इसलिए हम इसे combine करके कह देते हैं COX X का मतलब है यह mono भी हो सकता है और यह di भी हो सकता है इसी तरह nitrogen की वज़ा से nitrogen के 5 oxide बनते हैं अब मैं 5 यहाँ पे लिखूंगे नहीं nitrogen oxide है, nitrogen dioxide है nitrogen oxide है dinitrogen pentoxide है तो यह different 5 oxide बनाता है इसलिए हम उसे noxys कहते हैं NOx sulfur के बन करने के वज़ा से produce होते है sulfur के do oxide sulfur का dioxide यह sulfur का trioxide और इसे हम क्या बोल देंगे SOX SOX तो यह होते हैं primary pollutant जो directly हवा में जाते हैं यह directly introduce करवाई जाते हैं environment में और यह mostly vehicles की वज़ा से forest burning forest fire की वज़ा से यह कोईले की बर्णिंग की वज़ा से जब यह organic material बर्ण होता है तो यह तमाम primary pollutant directly हवा में जाते हैं इसलिए हम इने कहते हैं primary pollutants अब यही primary pollutant जब further react करते हैं प्राइमरी pollutant कौन कौन से हैं carbon के oxide या फिर sulfur के oxide या nitrogen के oxide अब यह तमाम oxide कहां पे मुझूद हैं यह हैं environment में हवा में और उस हवा में क्या मुझूद होते हैं vapors water vapors और water vapors को हम लिखेंगे तो H2O ही ना लेकिन हम यहां पे लिख देते हैं G क्याइस water vapors से react करते हैं H2O और यह पानी नहीं है यह vapors की फॉओम में है ठीक है जब यही primary pollutant water vapors से react करते है तो यह नए pollutants create करते हैं जैसे carbon के oxide water से react करके बनाते हैं carbonic acid H2CO3 CO3, इसे हम क्या कहते हैं, इसे हम कहते हैं, कार्बॉनिक एसिड, यह हो गया कार्बॉनिक एसिड, जो सल्फर की उक्साइड है, वो क्या बनाएंगे, सल्फियूरिक एसिड, ह2SO4, नाइट्रोजन के जो उक्साइड है, वो क्या प्रोड्यूस करेंगे, नाइट्रिक एसिड, तो अब यह pollutant थे जो डिरेक्टली इंट्रोड्यूस हुए थे, इन्हों ने जब फर्दर रियक्ट किया, तो नए इन्हों नए पल्यूटंट क्रियेट कर दिये, वो जो नए पल्यूटंट बने हैं, उन्हें हम क्या कहते हैं, सेकेंडरी पल्यूटंट, जो सेकेंडरी पल्य होगी, तो बारिश का पानी नीचे आथे होएं, इन सकेंडरी पल्यूटंट को अपने साथ मिला लेगा, और जब अपने साथ मिलाईगा, तो यह एसिड बारिश के पानी के साथ मीच्चे आते हैं, और उसे हम क्या कहते हैं, इसको मैं एसी ड्रेंट वाले टोपिक में मजी होते हैं जो फर्दर उनके रियक्शन से बने हैं उन्हें कहते हैं सेकंडरी पल्यूटन्स तो इसको जरा डिटेल मैप को एक नजर दिखाती हूं तो यह हमारे पास कौन सी पुल्यूशन बनी यह उकसाइड हवा में गया ना तो हवा में इन्होंने जाके मज़ीद पुल्यू तो आपके ख्याल में किसी और तरह की पुल्यूशन नहीं हो सकती तो डिफरंट टाइप की पुल्यूशन होती है मैं अगर हम टाइप देखे पुल्यूशन की तो हमारे पास एर की पुल्यूशन हो सकती है हमारे पास वाटर की पुल्यूशन हो सकती है यह फिर लैंड की प देखेंगे भी अभी हम सिरफ pollution का आज हमने इंट्रो देखा है कि pollution होती क्या है और इसको create कैसे करवाते हैं agents किस तरह से देखते हैं इसको एक नजर देखते हैं तो यह देखें यह हमारे पास यह हमारे पास environmental pollution environmental pollution क्या है any undesirable change in physical chemical और biological characteristics of air, land, water and soil अब pollutants के होते हैं agents that cause pollution और यह दो तरह के primary और secondary that are directly introduced in environment primary और जो primary pollutant के further reaction से बने secondary pollutant वो मैंने नीचे example दी carbonic acid, sulfuric acid और nitric acid अब type of pollution है जी pollution different type की हो सकती है इयर की pollution हो सकती है, noise की pollution हो सकती है, soil की pollution हो सकती है, ocean की, water की, land की, thermal की हुआ है